विद्शेत्र के ये पहल पगेली न्यू चैनल में हम कनिस्तिवारी अपना पंचन का सबेजनेन का प्रणाम करी थे सीधी के आज के दिन बेहत मनहूस दिन कहा जाय सकत है कहें कि सीधी के कोरोना 2.0 मा यदी देखा जाये तो सबसे तेज यदी कोरोना के तेजी देखी गए तो आज के दिन देखी गए जोने मा अपना पंचन के बताया दी कि कोरोना 2.0 सीधी मा आज के दिन सबसे ज़्यादा 5 कोरोना पॉजिटिव पाएगे जोने मा अपना पच्चन के बताए दी कि अब सीधी मा कुल कोरोना संक्रमित के संख्या 27 जोने मा एक्ट्यूकेसन के संख्या 8 ही और 255 सिंपल जो है आज लीन गे हैं अपना पच्चन के बताए दी कि सीधी मां कलेक्टरेट मां आज जो है एक जो युवक है वा टाइपिस्ट के पद मां कलेक्टर कोट मां पदस्त रहें जिनका रिपोर्ट कोरोना परस्टिव आई के बाद पूरे जीला मां अरकम मजिगा कहें कि कलेक्टरेट परिसर सीधी जीला के रिदय अस्था लाए कहें कि उहां हर व्यक्ति जो है चाहे एक किसान होई चाहे एक अधिकारी होई चाहे एक आम्धिक्डर क्लेक्टरेट परिसर मा कॉणों न कॉणों काम से जाते हैं अव उनकर एहम विभाग माा पदस्तों के बाद सीधी मां हरकम मज़ी है अपना पजिक उतंच वताँ कि आज देन भर मा contact history तलास ही जार रहीEZ, यूवक के contact history तलास की जार रही कहें कि यूवक सिम्टमेटिक कोरोना पावगा है कि उनके अंदर लक्षन रहें जोने के चलते हूं अपने माताजी के जाच कराएं दुनों जने के कोरोना फाल्स्टियू रिपोर्ट आई तहम पूरी कॉंटेक्ट हिस्त्री लेके आया हैं कि यूवक के 142 लोगन से संपर्क पावागा है जिनकर सेंपलिंग कराएं दीन गई ही अब चार दिन बाद उगा रिपोर्ट आई जो सीधी का अब राहत दे थी या फे सीधी का एक बड़े खत्रा के और आगे बढ़ाय दे थी या देकर तिल्चस पोई अपना पच्छा के बताय दी कि जो हिस्त्री है उनक पारिवारिक कारिकरम मां 24 जून का अहिर गाओं सतना अमार पाटन से पहले अहिर गाओं एक गाओं है जहाय उन पारिवारिक कारिक्रम मा सरी खोई गे रहें 24 जून का अपना पच्चिन का बताया दी कि वह कारिक्रम मा सीधी भाजपा के जिलाध्यर्च इंसरंड सिंग चौहान के पत्नी पूत्र और पूत्री उनके साथे गे रहें जोने मा अपना पंजित के बताए दी कि या कारिकरम जो है 24 जून से 29 जून तक चला जोने मा उं सतना के अहिरगाओं मा उपस्थीत झित रहे अपना पंजित के बताए दी कि 38 तारीक का घृटक के जोट टाईपिस्थ है यूबक है जब परिवारी कारिक्रम मंगे रहें, उमाउगंज के फूल गाउं हैं, वहां बरातव मंगे रहें, 29 तारीक का बरात लवटी और 30 तारीक का यूवग सीधी पहुंचें, जिनका हलकी सर्दी बुखार और सर्मा दर्द के दिक्कत होई के चलतें, सीधी के, जिलाचिकत साले म फीवर क्लिनिक मा आपन हूँ, अपने माता जी के सेंपलिंग कराए रहें, जोने के चलतें, जब आज रिपोर्ट आई, तब बेहत चौकवावे वाली रिपोर्ट रही, कि तुन हूँ जने कोरोना पाजिटिव पाएगे, तो जोने कलाई के अपना पंजिर के बताये दी, कि पारिवारी कारिक्रम मा सरीख होई के बाद, अब जमोरी सिंगरान के आज जो है, कुल, डारिक्ट कॉंटेक्ट वाले व्यक्ति हैं के 27 जने के सेंपलिंग कराई गया, ओके बाद, कलेक्टरेट परिसर मा अब 30 तारिक से आज 6 तारिक होला ही, तो 5 तारिक तक उउख्त के द्वारा काम कीनगा, जोने के चलते, डारिक्ट कॉंटेक्ट मा 115 लोग कलेक्टरेट कारियाले के आएं, जिनका यदि टोटल कही दीन जाए, तो 115 धन 27 मतलब 142 लोगन के डारिक्ट सेंपलिंग कराई गई है, अब 4 दिन बाद वह रिपोर्ट है, जो जिला खीतिर व्यक्ति जुड़ा है, ता फे प्रसासान खातिर एक बड़ी चुनावती होई, कि यदि रिपोर्ट मा भारी संख्या मा पॉजिटिव आब थे, तब सीधी के सबसे बड़ा कुरोना विस्पोर्ट होई, ओ दौर मा सबसे बड़ी खतरनाक बात या ही, और सोचे वाली बात यही कि अब यदि वा दौर मा यदि 142 लोगन के रिपोर्ट में कोनो वेक्ति की पॉजिटिव आ जा थी, तो उनकर कॉंटेक्ट हिस्ट्री धूड़ा बेहत बड़ी चुनावती होई प्रसासन खातिर, कही कि सीधी के हाला तो हम अपने साथ चल रही, या वीडियो मा प्रसासनी का धिकारी के लापरवाही रवाय के वजह से आए, कहे कि वहा दौर MP संदेश News 24 अपना के दिखाए है, जब लोगदाउन फर्स रहा, सिकंड रहा, थर्ड रहा, फोर्थ रहा, किन्तु अब अनलॉक फेज है, जो उन्हें मा पावंदी लगाई गई है, कि दुक प्रसासन अपील करा थी, सरकार अपील करा थी, किन्तु लोगदाउन मा बिलकुल जागरुकता नहीं आए, जो बेहत चिंतनी है, कि सीधी आगामी दिनननमा का चीन के बोहान मत अबदील हुजी, यह एक बड़ी चिंतनी विशय है, यह से आपन बहुत ख्याल रखी, और हम से कम यह तस्वीर अब कल न बनें, एक ही खीतिर अपनों प्रयास करी, और हम हो प्रयास करी, कहें कि सीधी यदि, यह मेला पर वाह रही, तो वह दिन दूर नहीं, जब सीधी मा बड़ा कोरोना विश्पोर्ट होई, और हम अपना केवल हो केवल, अपने हाथ मा, हाथ धरे, रूब, और कुछ नहीं कहें, यह से आपन बहुत ख्याल रखी, अपने परिवार के बहुत ख्याल रखी, तीन ठे आती आवश्यक मंत्र हैं, ओका कंठस्त के लिए, कि बहुत ज़रूरी होई, तब घर से बाहर निकले खाए, नहीं ता, यदि गय हैं बजार, तो मास्क है, भारत मा कोरोना से, कोरोना जी सा बैस्चुक मा हमारी से लड़ाई की तीर, बिल्कुल मुफ्त प्लेइ स्टोर मा उपलब्ध है, आरोग गिशे तुएप, अवस्य डाउनलोड करी, अव आपन अपने परिवार के बहुत ख्याल रखी, खबर अच्छी लागे, ता अव लोगन तक पहुँचाई, काहे कि हमार मिज़न है कि हर व्यक्ति होए जागरुक, तब हम कोरोना से अवस्य जीता, बहुत बहुत धन्यवाद, प्लाम